सब्सक्राइब कीजिए Lakhaipurtv चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए नई अपडेट पाने के लिए।
हेलो दोस्तों, welcome. मैं हूं आपका होस्ट लखाईपुरी और आज मैं बताने वाला हूं gulma kalanal ras के बारे में। जी हाँ दोस्तों, gulma kalanal ras क्लासिकल आयुर्वेदिक मेडिसिन है जो गुल्म या पेट में गोला बनने वाली बीमारी में बेहद असरदार है। तो आइए जानते हैं gulma kalanal ras के घटक या कम्पोजीशन, इसके फ़ायदे और इस्तेमाल की पूरी डिटेल। gulma kalanal ras के घटक, जैसा कि इसके नाम से ही पता चलता है, यह रसायन औषधि है जिसमें पारा गंधक के अलावा दूसरी जड़ी बूटियां होती हैं। इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसे बनाने के लिए चाहिए होता है शुद्ध पारा, शुद्ध गंधक, टंकन भस्म, ताम्र भस्म, शुद्ध हरताल, सभी 20-20 ग्राम, जवाखार 100 ग्राम, सौंठ मिर्च पीपल, नगरमोथा, गज पीपल, हर्रे बच और कूट 10-10 ग्राम लेना है। gulma kalanal ras निर्माण विधि बनाने का तरीका यह है कि सबसे पहले पारा गंधक की कजली बना लें, उसके बाद जड़ी बूटियों का चूर्ण और भस्म मिक्स कर नगरमोथा, पीत पापड़ा, सौंठ, पाठा और अपामार्ग के काढ़े की अलग अलग एक एक भावना देकर अच्छी तरह से खरल कर 500 एम जी की गोलियां बनाकर सुखा कर रख लिया जाता है। यही gulma kalanal ras है। gulma kalanal ras के गुण आयुर्वेदानुसार यह वात या वायुनाशक है, तासीर में गर्म है, यह कफ दोष को भी कम करता है, यह पाचक, मूत्रल, गैस और कब्जनाशक गुणों से भरपूर होता है। ये हम जानते हैं gulma kalanal ras के फायदे। गुल्म या पेट में गोला बनना, पेट में गैस, आंतों में मल की गांठ बनना और पेट फूलना जैसी प्रॉब्लम में यह दवा बेहद असरदार है। कफज, पित्तज और वातज हर तरह के गुल्म में रोगानुसार उचित अनुपान से आयुर्वेदिक डॉक्टर इसका प्रयोग कराते हैं। अब जानते हैं gulma kalanal ras की मात्रा और सेवन विधि। 1 से 2 गोली तक सुबह शाम हर्रे के काढ़े के साथ लेना चाहिए या फिर आयुर्वेदिक डॉक्टर की सलाह के अनुसार रोगानुसार उचित अनुपान के साथ लेना चाहिए। चूँकि यह रसायन औषधि है तो इसीलिए इसे आयुर्वेदिक डॉक्टर की सलाह से और आयुर्वेदिक डॉक्टर की देखरेख में ही यूज़ करें। आयुर्वेदिक कंपनियों के यह मिल जाता है, इसे आप ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं।
Lakhaipurtv असली आयुर्वेद।
ये तो हो गई gulma kalanal ras की जानकारी। अब आपकी बारी। अगर आप तक इस वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो लाइक और शेयर कर दीजिए ताकि दूसरे लोगों तक ये जानकारी पहुंच सके। नए वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज की दी गई जानकारी को पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है। कोई सवाल या कोई सुझाव हो तो कमेंट कीजिए। आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन अच्छा रहे। जय हिंद, जय आयुर्वेद।